महिला आरक्षण बिल, जिसे लेकर एक बार फिर चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है, क्योंकि मोदी कैबिनेट ने महिला आरक्षण विधेयक को मंजूरी दे दी है और संसद के विशेष सत्र के दूसरे दिन नए सदन में इस बिल को पेश कर दिया गया है, जिसके बाद अब सबकी नजरें इस बात पर टिकी हुई हैं कि क्या 27 साल बाद इस बार महिला आरक्षण बिल को पास करा लिया जाएगा। क्या महिलाओं के लिए 33% आरक्षण के वादे वाला महिला आरक्षण बिल पास भी हो गया तो इसे 2024 के Lok Sabha चुनावों में लागू किया जा सकेगा? महिला आरक्षण विधेयक से जुड़ी कई सवाल लोगों के मन में घूम रहे हैं और वीडियो में हम इस बिल की पूरी जानकारी, पूरी कहानी आपको बताने की कोशिश करेंगे। दरअसल बता दें कि महिला आरक्षण विधेयक को लेकर यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व रक्षा मंत्री मुलायम सिंह यादव के बारे में कुछ पुराने बयान हैं जो अब सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वायरल हो रहे हैं। उसी वीडियो में से एक बयान में मार्च 2010 का है जो वायरल हो रहा है, जो तब दिया गया था जब यूपीए सरकार इस विधेयक को संसद में पास कराने की कोशिश कर रही थी। इसमें मुलायम सिंह यादव लालू प्रसाद यादव के साथ महिला आरक्षण विधेयक का विरोध करते नजर आ रहे हैं, जो कि दोनों नेताओं के दल उस दौर में एक दूसरे के सहयोगी दल थे। इस वीडियो में मुलायम को कहते सुना जा सकता है कि ये ऐसा करना चाहते हैं कि इनका ही राज हमेशा रहे, हम लोग महिला आरक्षण के पक्ष में हैं, लेकिन मुसलमान, दलित, पिछड़े समाज की महिलाओं को पहले दे दीजिए आरक्षण, 20% आरक्षण दीजिए इन महिलाओं को। वहीं इस कड़ी में मुलायम सिंह यादव का एक और वीडियो मिला जिसमें वो 20 दिसंबर 1999 को इस विषय पर संसद में बयान दिया था। इस वीडियो के शुरुआत में मुलायम सिंह ने साफ करते नजर आ रहे हैं कि उनकी पार्टी आरजेडी महिला आरक्षण की विरोधी नहीं है। इसके बाद मुलायम सिंह को आगे ये कहते सुना जा सकता है कि ये पूरे का पूरा मुसलमानों, दलितों और पिछड़ों के खिलाफ षड्यंत्र है। जहां तक बीजेपी और कांग्रेस का सवाल है, हमने पहले ही कहा था कि दोनों एक ही हैं। मुलायम सिंह ने यह भी कहा कि ऐसे महिला आरक्षण लागू करने दलित, पिछड़े और मुस्लिम समाज से आने वालों को वंचित करने का षड्यंत्र किया जा रहा है। असल में महिला आरक्षण विधेयक का पूरा पेच मुलायम सिंह यादव के इस बयान के संदर्भ से समझा जा सकता है। अब तक के इसके इतिहास में जाएं तो हम पाते हैं कि भाजपा और कांग्रेस ने हमेशा विधेयक का समर्थन किया है, लेकिन सपा और आरजेडी जैसे अन्य दलों के विरोध और महिला कोटे के भीतर दलित, पिछड़े और मुस्लिम वर्गों के लिए आरक्षण की कुछ मांगे ऐसी रही हैं जिसके चलते विधेयक पर आज तक सहमति नहीं बन सकी है। इस बीच मायावती ने भी मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर मांग कर दी कि महिलाओं को जो भी आरक्षण दिया जाता है उसमें एससी, एसटी, ओबीसी वर्गों की महिलाओं का कोटा अलग से सुरक्षित करना चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो इन वर्गों के साथ नाइंसाफी होगी। हालांकि मायावती ने यह भी कहा कि अगर ऐसा नहीं भी हुआ तब भी बीएसपी आज पेश होने वाले महिला आरक्षण बिल का समर्थन करेगी।
अब समझते हैं इस पूरे मामले को जरा डिटेल में। देश में महिला आरक्षण विधेयक के इतिहास पर अगर नजर डालें तो इसकी कवायद पूर्व पीएम राजीव गांधी के कार्यकाल से शुरू हुई थी। एक रिपोर्ट के मुताबिक महिला आरक्षण विधेयक को लेकर नब्बे के दशक के बाद की सभी सरकारों ने कवायद की, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। कांग्रेस के नेतृत्व वाली यूपीए सरकार ने 2010 में महिला आरक्षण विधेयक को राज्यसभा से पास भी करा लिया, लेकिन बात आगे नहीं बढ़ सकी। रिपोर्ट के मुताबिक उन्नीस सौ सतासी में राजीव गांधी की सरकार ने तत्कालीन केंद्रीय मंत्री मार्गरेट अल्वा की अध्यक्षता में चौदह सदस्यों की एक कमेटी बनाई। इस कमेटी ने महिलाओं के विकास की विस्तृत रणनीति की योजना का मसौदा पेश किया। कमेटी की तीन सौ तिरपन अनुशंसाओं में से एक अनुशंसा निर्वाचित निकायों में महिलाओं को आरक्षण देने की भी थी। इन अनुशंसाओं ने संविधान के तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधन की राह खोली। पीवी नरसिम्हा राव के कार्यकाल में हुए इन संशोधनों के जरिए पंचायती राज चुनावों और शहरी निकाय चुनावों में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित की गईं। कई राज्यों में तब महिलाओं को ये कोटा एससी, एसटी और ओबीसी कोटे के तहत दिया गया। 12 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को तत्कालीन एचडी देवगौड़ा सरकार ने पहले महिला आरक्षण विधेयक पेश किया। इसके तहत इक्यासीवां संविधान संशोधन बिल पेश किया गया, जिसके तहत महिलाओं के लिए संसद और राज्यों की विधानसभा में एक तिहाई सीटें आरक्षित करने का प्रावधान किया जाना था। तब पिछड़े समुदाय से आने वाले सांसदों ने इसका पुरजोर विरोध किया। रिपोर्ट्स की माने तो तब खजुराहो से सांसद रही उमा भारती ने भी पंचायती राज व्यवस्था जैसे ही इस बिल में भी ओबीसी समुदाय से आने वाली महिलाओं के रिजर्वेशन की मांग की थी। देवगौड़ा की सरकार को उस वक्त samajwadiparty के नेता मुलायम सिंह यादव का समर्थन मिला हुआ था। ये बिल तब सीपीआई नेता गीता मुखर्जी की अध्यक्षता वाली संसद की सिलेक्ट कमेटी को भेजा गया। इस कमेटी में उस वक्त Lok Sabha के 21 सांसद और राज्यसभा के 10 सांसद थे, जिनमें शरद पवार, नीतीश कुमार और mamtabanerjee जैसे नेता शामिल थे। रोचक बात यह है कि आज ये तीनों नेता बीजेपी के नेतृत्व वाली एनडीए के खिलाफ इंडिया अलायंस के खास चेहरे हैं। इसके अलावा सिलेक्ट कमेटी में उमा भारती और सुषमा स्वराज भी थी। कमेटी ने पाया कि इस महिला आरक्षण विधेयक में एससी एसटी कोटे तहत महिलाओं की सीट तो आरक्षित थी, लेकिन ओबीसी कोटे के तहत नहीं, क्योंकि तब इसे लेकर कोई संवैधानिक प्रावधान ही नहीं था। तब कमेटी ने सुझाया था कि सरकार उचित समय पर ओबीसी के लिए भी इसमें आरक्षण देने पर विचार कर सकती है। हालाँकि तब यह मामला ठंडे बस्ते में चला गया। इसके बाद देवगौड़ा सरकार गिर गई और इंद्र कुमार गुजराल पीएम बने और एक बार फिर से मई उन्नीस सौ सत्तानवे में महिला आरक्षण विधेयक को लेकर कवायद शुरू हुई। तब नीतीश कुमार जॉर्ज फर्नांडिस के साथ समता पार्टी बना चुके थे। उन्होंने तर्क दिया कि उस समय उनतालीस महिला सांसदों में सिर्फ चार ही ओबीसी तबके से आती हैं। उन्होंने कहा कि किसी का ध्यान ओबीसी महिलाओं के हितों पर नहीं गया।
लेकिन कुछ ही समय में गुजरात सरकार भी गिर गई, जिसके साथ ये प्रयास भी असफल हो गया। अब बारी थी वाजपेयी सरकार की। ये सरकार बनते ही जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे में mamtabanerjee और सुषमा स्वराज ने सदन में महिला आरक्षण बिल पेश करने को लेकर हंगामा कर दिया। तत्कालीन कानून मंत्री जब ये बिल पेश करने के लिए खड़े हुए तो राजद सांसद सुरेंद्र प्रकाश यादव ने उनके हाथ से इस बिल को छीनकर फाड़ दिया। यही नहीं, पिछले तीन दशकों में महिला आरक्षण बिल को लेकर कई तरह की सियासत देखी जा चुकी है। कुछ सियासत ऐसी भी हुई जब मामला ज्यादा ही गर्म हो गया। आपको बता दें, जब वाजपेयी सरकार में इस बिल को पेश करने की कोशिश हो रही थी तब आरजेडी, सपा और बीजेपी के कुछ ओबीसी सांसद इसका विरोध कर रहे थे। इसके अलावा आईयूएमएल और बीएसपी के सांसदों की तरफ से भी इसमें मुस्लिम महिलाओं के प्रतिनिधित्व की मांग की गई थी। इसी कड़ी में दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में एक मौका ऐसा भी आया जब सदन में विवाद इतना बढ़ा कि mamtabanerjee, जो कि तब इस बिल के समर्थन में थी, उन्होंने सपा सांसद दरोगा प्रसाद सरोज का कॉलर भी पकड़ लिया था, जिसके बाद जयललिता ने वाजपेयी सरकार से समर्थन वापस ले लिया और वाजपेयी सरकार एक वोट से अल्पमत में आकर गिर गई और एक बार फिर महिला आरक्षण बिल धरा का धरा रह गया। उन्नीस सौ निन्यानवे में वाजपेयी फिर से पीएम बने तो महिला आरक्षण बिल को लेकर फिर से गहमा-गहमी शुरू हुई। हालांकि ये सरकार दो हज़ार चार में हार गई और बिल पेश हो ही नहीं पाया। जिसके बाद अब बारी थी सोनिया गांधी के नेतृत्व वाली यूपीए सरकार की। अगस्त दो हज़ार पाँच में सोनिया गांधी ने महिला आरक्षण बिल पर सहमति बनाने के लिए बैठक बुलाई। बाद में तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह एनडीए के नेताओं से भी मिले। तब यह फैसला हुआ कि महिला, महिलाओं को तैंतीस फीसदी आरक्षण देने का बिल फिर से पेश होगा और सदन का संख्या बल भी बढ़ाया जाएगा। इसके अलावा एमएस गिल फॉर्मूला को भी अपनाने की बात कही गई, जहां चुनाव आयोग के उस प्रस्ताव को अपनाने की बात थी कि मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के लिए राज्य और Lok Sabha के चुनावों में निश्चित संख्या में महिलाओं को उतारना अनिवार्य हो। छह मई दो हज़ार आठ को यूपीए सरकार एक सौ आठवां संविधान संशोधन बिल लेकर आती है। बाद में नौ मार्च दो हज़ार दस को यह बिल राज्यसभा से भी पास हो जाता है, लेकिन तमाम विरोधियों की वजह से यह बिल कभी Lok Sabha में पेश हो ही नहीं पाया। जिसके बाद दो हज़ार चौदह में मोदी जी के नेतृत्व वाली बीजेपी सरकार बनी। इसके बाद पीएम मोदी के नेतृत्व में बीजेपी ने दो हज़ार उन्नीस में एक बार फिर चुनाव जीता। दोनों ही चुनावों में मैनिफेस्टो में बीजेपी ने संसद और विधानसभाओं में तैंतीस फीसदी महिला आरक्षण का वादा किया था। अब जब दो हज़ार चौबीस के चुनाव नजदीक हैं तो सरकार इसे संसद में मौजूदा विशेष सत्र में पेश कर चुकी है। लेकिन सवाल आज भी वही है कि क्या इस बार महिला आरक्षण बिल पास होगा या नहीं, क्या इस बार ये कानून बन पाएगा या नहीं। इस बिल को लेकर आपकी क्या राय है? क्या आप भी चाहते हैं कि वाकई में महिलाओं को तैंतीस फीसदी आरक्षण मिलना चाहिए? अगर हाँ तो हमें कमेंट में जरूर बताइएगा और साथ ही वजह भी बताइएगा कि क्यों। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और जाते-जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।